दोस्तो स्वागत है आप सेवी का अमारे यूटूब चैनल आली इंफॉर्मेशन बार में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप किसी भी वेबसाइट को विजिट करते हो दोस्तो उसके पहले अगर आप चैनल पेन नहीं है तो फ्लीज स्वागत को सब्सक्राइब करिएगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट हमारी मोटिवेशन के लिए जलू कर दीजेगा चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम जाल लेते हैं कि अगर आप किसी भी वेबसाइट को एप्लिकेशन में कनवर्ट करना चाते हैं तो क्या उससे आपको कुछ बेनिफिट होने वाला है या फिर नहीं सबसे अगर आप किसी भी वेबसाइट को बार-बार विजिट करते हैं अपने फोन में आपका उस वेबसाइट पर काफी ज़्यादा काम होता है तो आप बार-बार वहाँ पर जाकि लिंक कॉपी करते हो या फिक सर्च करते हो तब वो वेबसाइट आपको उपन होता है कई नॉर्मल सी स्टेफ्स आपको करने हैं और website जो है वो likely कुछ application में convert हो जाएगा तो चलते हैं अपने mobile screen की तरफ तो दोस्तो आ चुके हैं अम लोग अपने mobile screen की तरफ simple तरीके से आपको अपने Google पे ही जिस पे भी आप पने website को सर्च करते हैं वहाँ पर आप उस website को सर्च करके एक बार page जरूर open कर लिजिए तो यहाँ पर मैं search कर लिता हूँ सरकारी result.com यानि सरकारी result वाला website मैं खोड लिता हूँ अब यहाँ पर जैसे ही मेरा main page है सपोस्थ आप यहाँ पर कोई भी website को choose कर सकते हैं अब मैं इस website को सपोस्थ मैं बहुत ज़्यादा visit करता हूँ और म बोच रहा हूँ तो simple तरीके से आपको यहाँ पर three dot पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर add to home screen वाला option आपको देखने को मिल जाता है अब मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि यह application में convert होगा बट यह home screen पर आपके हमेशा के लिए रह जाएगा like application simple तरीकी से आपको उस पर click कर दे है simple तरीकी से आपको इसे add पर click कर देना है add पर click करने के बाद यहाँ पर add automatically पर भी click कर देना है click करने के बाद यह website अब आपके home screen पर आपको देखने को मिल जाएगा तो simple से हम आप back हो जाते है back होने के बाद अब आपको यहाँ पर अपने home screen को check कर लेना है कि क्या वो website जो है वो हमारे home screen पर आ चुका है या फिर नहीं तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सरकारी result.com home screen पर हमारे आ चुका है तो यहाँ पर मैंने कई सारे ऐसे website को अपने important websites को यहाँ पर एक like application मैंने आपर convert करके रखा है तो simple तरीके से आपको ऐसे ही convert कर लेना है अब यहाँ पर मैं अपने phone को थोड़ा सा refresh कर लेता हूँ सो refresh करने के बाद अब simple तरीके से थोड़ी सी clarity test कर लेते हैं यानि विश्वास वाली test जो कि आपको हमारी channel पर हमेशा दे दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर अगर नए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब परना मत भूलेगा और एक प्यारा सा कमेंट हमारे motivation के लिए जरूर कर दीजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में